Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे पेज वाइज डिस्कशन करते हैं, हर एक पर्टिकुलर पेज को UPSC PRELIMS और MAINS के लिए डिटेल में डिस्कस करते हैं। नाउ हर एक सेक्शन से देखिए, जैसे पहली पेज में 1971 का लिबरेशन वॉर है, ये सबसे पहला टॉपिक रहेगा। अमर जवान ज्योति अब मर्ज हो चुका है वॉर मेमोरियल फ्लेम से, इसको डिस्कस करेंगे। तो ऐसे ही हर एक पेज में जो भी हमारे ग्रीन उसमें नोटिस किए गए हैं उनको हम PRELIMS और MAINS के बेसिस पर करेंगे। एक नया इनिशिएटिव है नितिन गडकरी साहब का, उन्होंने बोला है एक एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं आप National Highway Authority of India. इसमें किसकी परमिशन लेनी पड़ेगी? सेबी की। तो ऐसे ही बहुत सारे फैक्ट हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर हमारा सबसे पहला सेक्शन रहता है पूरे जो करंट नोट्स हैं उनको डिस्कस कर लेना। नाउ सबसे पहली न्यूज़ है नेशनल वॉर मेमोरियल, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए अमर ज्योति जवान बहुत सिंपल है यार, 1971 में हमने बांग्लादेश को इंडिपेंडेंट कराने में मदद करी। उस दौरान बहुत सारे ऐसे सोल्जर थे, अननोन सोल्जर थे, ठीक है, उनको हम ट्रिब्यूट देने के लिए अमर ज्योति जवान बनाते हैं, राइट। प्राइम मिनिस्टर आते हैं वहां पर अपना ट्रिब्यूट देते हैं। National Highway Authority of India, इसको डिस्कस करेंगे। सरस्वती रिवर का आज मेंशन है, इसको पूरा डिटेल में जानेंगे, कौन कौन सी ब्रांचेज हैं, वेस्टर्न ईस्टर्न, कंप्लीट डिस्कशन होगा। साथ ही साथ सरस्वती बांदीपुर टाइगर रिजर्व, इसको डिस्कस करेंगे, कौन से स्टेट में है, importance of Germany for India, आज एक एडिटोरियल। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है इंडिया और जर्मनी के बीच में जो रिलेशन है उस पर पूरा आर्टिकल पब्लिश हुआ है, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम इन्फ्लेशन कैसे मेजर करते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो बहुत सारे नोट्स हैं आज हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ PR PUBLICATION, आप टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च बॉक्स में टाइप करना है PR PUBLICATION, और आप हमारे पेड प्लान्स भी ले सकते हैं। नाउ PR PUBLICATION के आप पेड प्लान्स ले सकते हैं, ईयरली प्लान 499 रुपीज़, और जो मेंशन है आप ले सकते हैं। फ़ोन गाइडेंस मिलेगी आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पर। आ, साथ ही साथ एनसीईआरटी की टेस्ट सीरीज, UPSC सीसेट का वीडियो कोर्स ले सकते हैं 7505134891 में, राइट। सेकंड है UPSC के पूरा कंप्लीट batch, GUARANTEED 60 batch के लिए सीट वैकेंट है, आप उसको भी एनरोल कर सकते हो। दो चीज़ों से, एक तो डायरेक्टली गूगल पे, फ़ोन पे, दूसरा PR PUBLICATION की मोबाइल एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्रीवियस सिलेक्शन 17 इस बार बट हम पैकेज रख रहे हैं UPSC PRELIMS MAINS plus interview का। नाउ सबसे पहले न्यूज़ करते हैं Amar Jawan Jyoti now merge with war memorial flame, ऐसा सरकार ने कहा। हुआ क्या, बहुत सिंपल सी बात है। ये देखो अमर ज्योति जवान है, 1971 का जो लिबरेशन वॉर है बांग्लादेश का, by former prime minister Indira Gandhi was removed on Friday even as Prime Minister Narendra Modi announce the construction of statue of Subhash Chandra Bose. देखिए सुभाष चंद्र बोस का स्टैच्यू कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, बट जो अमर जवान ज्योति थी जिस पे प्राइम मिनिस्टर आते हैं, ट्रिब्यूट देते हैं, मतलब ये ऐसा मेमोरियल है जो अननोन सोल्जर है हमारे, उनको ट्रिब्यूट देने के लिए ये अमर ज्योति जवान बना दिया गया। बट सरकार का अभी रिसेंट नोटिफिकेशन क्या है कि हम अमर जवान ज्योति को मर्ज किससे करेंगे, वॉर मेमोरियल से। अब नेशनल वॉर मेमोरियल क्या है उसके बारे में डिस्कस तो करेंगे, साथ ही साथ उन्होंने ये बोला है कि द एन डब्ल्यू एम, मतलब उसी के बारे में डिटेल में डिस्कशन कर दी गई है कि 2019 में सेटअप हुआ था एन डब्ल्यू एम, और वही चीज़ is located at the C hexagon near Indira India Gate and was built in memory of the soldier who laid down their lives for the country in the post independence period. Names of the over 26,000 are inscribed on it. अब देखिए जो हमारा नेशनल वॉर मेमोरियल है उसमें भी हमारे देखिए पहले भी पोस्ट इंडिपेंडेंस मतलब आज़ादी के बाद भी बहुत सारे जवान शहीद हुए, मतलब हमारा देश आज़ाद हो गया ईस्ट इंडिया मतलब ब्रिटिश से। अब उसके बाद भी यार आज़ादी के बाद भी बहुत सारे आंदोलन होते हैं, तो उसमें क्या होता है पर्टिकुलर कि बहुत सारे लोग अगर जवान हमारे शहीद हो गए तो हमारा नेशनल वॉर मेमोरियल में एक कैसा होगा, बॉक्स टाइप होगा, और उसमें करीबन करीबन जो हमारे 26,000 शहीद जवान हैं उनका नाम मेंशन है। बट UPSC PRELIMS का टॉपिक आएगा एक तो रिगार्डिंग 1971 लिबरेशन वॉर। सबसे पहले ये है क्या, बहुत सिंपल सी बात है यार। पहले पाकिस्तान, देखो 1947 में इंडिया पाकिस्तान दो देश बने, साथ ही साथ में पाकिस्तान दो कंट्री में था, एक तो वेस्ट पाकिस्तान है, एक ईस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान वाली अभी जो कंट्री बन चुकी है वो है बांग्लादेश हमारी, ठीक है। अब 1971 में क्या होता है, बहुत सिंपल सी बात, भारत हेल्प करता है, क्योंकि देखो वेस्ट पाकिस्तान जितना पैसा है जितनी चीज़ें कमाता तो ईस्ट पाकिस्तान था जो अभी का बांग्लादेश है वो कमाता था, बट वो सब वेस्ट पाकिस्तान ही ले लेते थे, पूरा वेस्ट पाकिस्तान वहाँ पर अपनी जो लैंग्वेज है वो इम्पोज करने का ट्राई किया। हमेशा याद रखना कभी भी एक आप भाषा कहीं पर भी इम्पोज नहीं कर सकते कि आपको हिंदी ही बोलनी पड़ेगी, इंग्लिश ही बोलनी पड़ेगी, राइट, या संस्कृत ही बोलनी पड़ेगी। तो ऐसा ही हुआ, बांग्लादेश अलग क्यों हुआ, एक रीज़न ये भी था। पर 1971 में क्या हुआ, बांग्लादेश को भारत सरकार ने आज़ाद कराया और अब वो पाकिस्तान ना रह के बांग्लादेश हो गया है। तो उसी के दौरान ऐसे जितने भी मूवमेंट चले 1971, 1962 या कोई भी चीज़ चल रहा है, वहाँ पर जितने भी शहीद हुए होंगे उनको ट्रिब्यूट देने के लिए ये मेमोरियल बनाए जाते हैं। तो कंक्लूजन क्या है, अमर ज्योति जवान मिक्स हो चुका है, मर्ज हो सकता है, मर्ज हो चुका है नेशनल वॉर मेमोरियल। तो सबसे पहले हमें जानना है नेशनल वॉर मेमोरियल। 22 जनवरी के आज के नोट्स बहुत ज़्यादा एडवांस क्वालिटी नोट्स हैं। रिसेंटली हुआ क्या, मैं हर एक देखिए पर्टिकुलर मैं जब भी नोट्स देता हूं तो एक साल के अंदर जितने भी उस पर्टिकुलर टॉपिक से जितने भी नोट्स होते हैं मैं एक तरह से समराइज़ कर देता हूं, तो आपको सिर्फ यही चीज़ पढ़ना है। नेशनल वॉर मेमोरियल क्या है, रिसेंटली प्रधानमंत्री जी ने 2019 में इसको इनॉग्रेट किया गया था, इंडिया गेट के सामने है। The layout of the structure comprises four concentric circles, जिसमें अमर चक्र है, वीरता चक्र है, त्याग चक्र है, रक्षक चक्र है। ये हर चीज़ के लिए अलग-अलग इंडिकेशन है। जैसे अमर चक्र है, सर्कल ऑफ इमॉर्टलिटी, मतलब इसका कहने का मतलब है जो जवान शहीद हुए हैं वो कभी मरे ही नहीं है, इमॉर्टलिटी शो करता है। वीरता चक्र ब्रेवरी के लिए, त्याग चक्र सेक्रीफाइस के लिए, रक्षा चक्र प्रोटेक्शन के लिए। एक तरह से कुछ नहीं है, बल्कि हमारे जो जवान शहीद हैं, जिन लोगों ने भारत को कंट्रीब्यूट किया, उनका यहाँ पर ट्रिब्यूट दिया जा रहा है, right. National War Memorial also commemorates the soldier who participated and made supreme sacrifices in united.
Nation. Since independence, more than 25,000 personnel have been martyred during the India-China War 1961, 1947, 1965, 1971, फिर कारगिल वॉर हुआ 1919। तो 1947 से यार करीबन करीबन 50 साल के अंदर जितने भी जवान हमारे शहीद हुए उनको हमने मेंशन किया है नेशनल वॉर मेमोरियल। सबसे पहला प्रपोजल कब हुआ? 1960 में हुआ था। 2015 की अगर मैं बारे में बात करूं, the cabinet gave in principle approval for the war memorial construction at India Gate complex New Delhi. Cabinet ने जो है अप्रूवल दे दी गई थी, 2019 में अच्छे से इनोग्रेट हो गया था। 2016 में after an international competition to design the memorial, Chennai based जो आर्किटेक्चर कंपनी है जिसे वेबे डिज़ाइन लैब को सिलेक्ट किया गया और बोला गया कि आप क्या करो, नेशनल वॉर मेमोरियल बनाओ भाई, कैसा दिखेगा, कैसा क्या करना है, वो किस आर्किटेक्चर कंपनी को दे दिया गया, वेबे डिज़ाइन को, ठीक है। नाउ बात करते हैं सबसे विजनरी आदमी की, मिस्टर नितिन गडकरी साहब। इन्होंने बहुत एक इनोवेटिव आइडिया लिया जा रहा है कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी, मतलब जो नेशनल हाईवे की रोड बनती है ना, तो ये इनका ये बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर मेरे पास, मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, अगर मेरे पास 1 लाख रुपए हैं तो मैं भी इन्वेस्ट कर सकता हूँ। अगर मैं इन्वेस्ट करूँगा, क्योंकि सरकार को यार अभी पैसा की ज़रूरत है, तो नितिन गडकरी साहब ने कहा अगर हम रोड बना रहे हैं तो जिसके पास भी मिनिमम एटलीस्ट जो 1 लाख रुपया दे सकता है, इन्वेस्टमेंट कर सकता है, वो करे। बट अभी ये बताऊंगा कि इसके पीछे अप्रूवल किसके लेनी पड़ेगी, ऐसा ही कोई नेता कह दे तो ऐसा नहीं होता। बट नेता नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा ministry of road and transport, सबसे विजनरी आदमी है नितिन गडकरी साहब। बट 1 लाख आप इन्वेस्ट करोगे तो इन्होंने ये भी एश्योर्ड बोला है कि 7 से 8% की इनकम हम आपको वापस भी दे देंगे, ठीक है। मतलब वही उसी के बेसिस पे 8% के इंटरेस्ट में, मतलब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। नाउ तो अब इसके लिए यार मंजूरी किसकी चाहिए होगी? SEBI, Security Exchange Board of India, for enabling common citizen to invest at least 1 lakh. देखिए सेबी का काम क्या होता है, 1992 में आई थिंक सेबी बनी थी। इसका मेजर काम मैं बता देता हूँ, आई थिंक नहीं, सेबी 1992 में बनी है, मैं इसके नोट्स भी अभी शो करूँगा। तो जैसे कोई म्यूचुअल फंड में देता है, कहीं किसी लॉटरी में लगा रहा है, तो सेबी का यही काम रहता है कि यार जो स्टॉक में, शेयर मार्केट में लगा रहा है, कि अपने जो भारत के सिटीजन है उनको प्रोटेक्ट करना है, राइट। नाउ हम यहाँ पर से दो चीज़ें करेंगे। सबसे पहला है एक सेबी यानी कि Security Exchange Board of India, and second is National Highway Authority of India. UPSC में इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा। सबसे पहला टॉपिक करते हैं National Highway Authority of India, UPSC general studies paper 3 infrastructure में, एनर्जी पोर्ट्स एंड रोड्स में ये पूछा जाएगा। आ, इसमें क्या बात की गई है, 3979 किलोमीटर की रोड बनाई जाएगी 2019-2020 तक, 2022 तक नए टारगेट भी बनाए गए हैं। National Highway Authority of India के बारे में अगर मैं बात करूं आ, तो ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी है 1988 में, under the Ministry of Road and Transport and Highway, और ये ऑपरेशनल हुआ 1995 से।
Central authority to develop, maintain and manage the national highways entrusted to it by the government of India. The authorities consist of a full-time chairman and more than not more than 5 time members and 4 part-time member who are appointed by central government. तो NHAI में सभी केंद्र सरकार के लोग ही, आ, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती है। तो सबसे पहला है सेबी यानी कि security and exchange board of India. ये एक्ट आया था 1992 में 12 अप्रैल 1992 को। और the basic function of Security and Exchange Board of India is to protect the interest of investor in securities and to promote and regulate the securities market. अब मैं नेक्स्ट बात करूंगा स्टार्टअप की। देखो स्टार्टअप करने से कितने ज़्यादा फ़ायदे हो रहे हैं लोगों को। स्टडी ये कहती है startup raised a record 24.1 billion in 2021। सोचो नैसकॉम का ये डेटा है, जिस बंदे ने भी स्टार्टअप किया है, स्टार्टअप इन शॉर्ट टर्म में बोलूँ तो एक तरह से बिजनेस किया है, तो एक स्टडी पाई गई Indian tech startup ecosystem year of the titans, more than 2250 startups were added in 2021। करीबन करीबन सोचो ऑल ओवर इंडिया में ढाई हज़ार ऐसे बिजनेस हैं जिन्होंने नया शुरू किया है और उनको 24 बिलियन की फंडिंग भी मिली है। It added that while the US remains the leading source of FDI in startup, worldwide involvement is all growing. About 50% of deals had at least one India domicile investor. तो कहने का मतलब जितने भी इन्वेस्टर आ रहे हैं वो इंडियन डोमिसाइल के हैं, राइट। तो स्टार्टअप भी बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट अगर स्टार्टअप में नहीं है तो वो साइड वाइज स्टार्टअप भी कर सकते हैं। बात करते हैं next regarding the Saraswati river, two states plan to revive Saraswati river. अब Haryana CM Manohar Lal Khattar ji second from left with Himachal Pradesh CM Jai Ram Thakur ji. तो बात डैम बनाने की भी हो रही है, इरिगेशन फैसिलिटी है, वाटर फैसिलिटी है, राइट। एक कंस्ट्रक्ट करना चाह रहे हैं dam in Himachal Pradesh on 77 एकर्स। दूसरा सरस्वती रिवर, ये पूरा एस्टिमेट कॉस्ट रहेगा इस प्रोजेक्ट का करीबन करीबन 200 करोड़ रुपए। साथ ही साथ ये जो डैम है welfare and development of local people from their own resource without comprising the primary objective of the project. Now बात करते हैं सबसे पहले सरस्वती रिवर न्यूज़ में क्यों रही थी, वही है 200 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट चल रहा है हरियाणा सरकार हिमाचल प्रदेश सरकार का। First we will discuss about the project. As proposed by the state government, the dam with a capacity of 2 to 4 hectare meter will be constructed on Haryana border with Himachal Pradesh. 224 hectare, हालांकि अभी 77 हेक्टेयर का कुछ दूसरे स्टेट में है। मतलब ये एक तरह से आप कह सकते हो जो हिमाचल प्रदेश और हरियाणा का बॉर्डर है उसके बेसिस पर ये डैम बनाया जा रहा है। A portion of the Som river water would be diverted to the dam. Som river का पानी उस डैम को डाइवर्ट किया जाएगा from where it would flow into the stream of Saraswati river starting from Adi Badri, ये कहाँ पर है, यमुना नगर में है, टू गुहला चीका इन कैथल डिस्ट्रिक्ट। अब मैं यहाँ पर ये बात करता हूँ, कि यार आदि बद्री कहाँ पर है। फिर आदि बद्री जो हमारी सबसे दो तीसरी रेंज होती है ना, शिवालिक रेंज, जो कि कुरुक्षेत्र के 90 किलोमीटर ईस्ट में है। Now Saraswati river, the river originated from the Kapil Tirath in the Himalayas in the west of Kailash, flowed southward to Mansarovar and then turned towards the west. The river flowed through Haryana, Rajasthan and North Gujarat. आपको सरस्वती रिवर के बारे में सिर्फ इतना ही बेसिक फैक्ट याद करना है कि ये तीन राज्यों से होके गुजरती है, हरियाणा, राजस्थान और नॉर्थ गुजरात। हल्का पार्ट जो है गुजरात का भी आता है। द रिवर है टू ब्रांचेज, वेस्टर्न और eastern. The Himalayan born Sutlej of the past which flowed through the channels of present day Ghaggar Patiawali river world. अब बहुत सारे UPSC PRELIMS के जो बच्चे हैं उनको क्या करना है, देखिए बहुत सारे PRELIMS के बच्चे हैं वो समझते हैं कि सभी चीज़ इंपॉर्टेंट रहेंगी। नहीं, आपको सरस्वती रिवर में यही जानना है कि कौन से स्टेट से वो बहती है, right. The confluence of branches were near Satarna. साथ ही साथ एक और फैक्ट बताएंगे, for 2000 years between 6000 and 4000 BC the Saraswati flowed as a great river. Saraswati mention भी है, मान के चलो 6000 बीसी से 4000 बीसी, मतलब बिफोर क्राइस्ट, क्राइस्ट के जन्म से पहले भी सरस्वती रिवर का मेंशन हमें देखने को मिलता रहता है। All set for tiger count at Bandipur Nagarhole. मतलब कहने का मतलब है यार, जो भी बांदीपुर और नागरहोल टाइगर रिजर्व में हैं तो एम स्ट्राइप्स की हेल्प से, एम स्ट्राइप्स के बारे में UPSC ने 2018 में क्वेश्चन पूछा था। M stripes is regarding the monitoring system for tiger intensive protection and ecological status. App and apart from the tiger count, the exercise will also throw up data on mega herbivores, right? जिसमें एलिफेंट्स हैं। The authorities at Bandipur have divided the 912 square kilometer national park into three blocks to carry out the enumeration. अब क्या हुआ था 2018 में भी एम स्ट्राइप्स, एम स्ट्राइप्स पर्टिकुलर क्या है कि जहाँ जहाँ टाइगर का हैबिटाट होगा, एक एप्लीकेशन भी है, मॉनिटर करेंगे, उसके हैबिटाट को सिक्योर करेंगे। तो यहाँ पर से हम पढ़ लेते हैं बांदीपुर, बांदीपुर टाइगर रिजर्व न्यूज़ में क्यों रहा है? A stranded wild elephant was rescued in Nugu reservoir. Bandipur tiger reserve कहाँ है? कर्नाटका में है। सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर 1973 में इसको लाया गया था। 1985 में बाय इंक्लूडिंग द एडजेसेंट, उसके बगल का ही बांदीपुर टाइगर रिजर्व के बगल में ही जो है वेणुगोपाल वाइल्ड लाइफ पार्क है। It was enlarged and named as Bandipur national park. Location क्या है? It is situated into two contiguous district. Ecological diversity क्या है? It lies in one of the richest biodiversity areas of the country.
और सराउंडेड है मुदुमलाई टाइगर रिजर्व से वेनंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि केरला में है, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व तमिलनाडु में है। बायोडाइवर्सिटी की भी बात करता हूँ। दूसरे टाइगर रिजर्व जो कर्नाटका में है वो है Bhadra tiger reserve, Nagarhole tiger reserve, Dandeli Anshi tiger reserve, Biligiri Ranganath Swamy temple tiger reserve, ये सब। बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। सबसे पहला एडिटोरियल है regarding the IAS IPS deputation. हुआ क्या, यूनियन गवर्नमेंट, याद रखना आईएएस आईपीएस इन सब की डेपुटेशन कैसे काम करना है ये कौन करता है, department of personnel personnel and training, right. Proposal to amend rule six related to deputation of cadre officer of the IAS rules 1954। अब इसका मतलब क्या है, देखिए आईएएस आईपीएस UPSC करवाता है, बट राज्य के अंदर होते हैं ना, उत्तराखंड मैं कहूँगा चंपावत जिले का डीएम है यार, या किसी दूसरे जिले का आईएएस आईपीएस ऑफिसर है, तो बहुत सारे राज्य क्या करते हैं, have not nominated officers for deputate deputation adequately to work with the union government. और जैसे मैं बात करूंगा वेस्ट बंगाल की, यहाँ पर क्या है, वेस्ट बंगाल में 280 में से ग्यारह जो हैं, 11 out of 280 officers are on central deputation. बहुत कम, मतलब सेंट्रल डेपुटेशन में तो बहुत ही कम आ रहे हैं, मतलब राज्य अपने यूज़ ज़्यादा कर रहा है। राजस्थान में दो सौ सैंतालीस I S I P S officer होंगे, सिर्फ तेरह सेंट्रल डेपुटेशन में है। Telangana seven out of authorised strength. तो ये सब चीज़ें हैं। तो कहने का मतलब, हालांकि ये पर्टिकुलर पूछा नहीं जाएगा बट इंटरव्यू में हल्का सा मुद्दा डिस्कस किया जा सकता है, पर मेजर मुद्दा क्या है इस पूरी न्यूज़ का, आईएएस आईपीएस से रिगार्डिंग जितनी भी चीज़ें होती हैं तो आपको एक ही आ, याद रखना है, department of personnel and training. Now बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की, it is regarding the Uttarakhand 2022 election. यहाँ पर environmental इश्यू है फेल टू डोमिनेट, मतलब यार कोई environmental इश्यू पे बात ही नहीं करना चाहता। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी है, जैसे उत्तराखंड में तीन पार्टी हैं, BJP, Congress, Aam Aadmi party, major party है जो इस बार उत्तराखंड के चुनाव में उठेंगी। उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं Trivendra Singh Rawat, attempt to bring the four shrines of Badrinath, Kedarnath, मतलब ज़्यादा रिलीजियस उसमें बात की जा रही है। दूसरा मिस्टर धामी, मतलब पुष्कर सिंह धामी, मिस्टर ये है उत्तराखंड के CM mister Dhami said while the decision to constitute the board may have been taken with good intention. कहने का मतलब यार पॉलिटिकल, हालांकि एडिटोरियल है मैं इसको पढ़ाता नहीं, बट environmental इश्यू तो यार एक कैंपेन का मुद्दा होना ही चाहिए। आप सिर्फ क्या कर रहे हैं रिलीजियस, और साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं जनरल बिपिन रावत जी, उनके जो भाई हैं उन्होंने भी बीजेपी को ज्वाइन कर लिया। नेक्स्ट एडिटोरियल बात करते हैं, ये शशि थरूर जी ने लिखा है, इस पर हम डिस्कस ज़्यादा नहीं करेंगे। हम बात करेंगे powerful India and Germany partnership. जितने भी पॉइंट यहाँ पर मेंशन है, जितने भी पॉइंट मेंशन है और इंडिया से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट होंगे, मैंने इसको हाईलाइट नहीं किया, यहीं पर से निकाल के मैंने इंडिया और जर्मनी के अच्छे नोट्स आपको मैं दे रहा हूँ। नाउ सबसे पहला हमारा टॉपिक है importance of Germany for India.
मतलब यार जर्मनी भारत के लिए इतना क्यों महत्वपूर्ण है? सबसे पहला है पॉइंट हमारा bilateral trade. Germany is India's largest trading partner in Europe. Indian export to Germany focus on textile sector, followed by chemical product, electrical engineering product, metal, leather goods, food stuff. मतलब हम दोनों के बीच में, इंडिया और जर्मनी के बीच में क्या-क्या होता है यार? टेक्सटाइल सेक्टर है, केमिकल प्रोडक्ट है, इलेक्ट्रिकल चीज़ें हैं। Germany, now Germany role in reviving the Indian European free trade talks, bilateral trade and investment agreement will very crucial. Germany has also agreed to intensify effort for an early conclusion of an investment protection agreement between the European Union and India. Investment की बात करूं, 2018 में German direct investment in India total around 11.4 billion US dollar. सोचो तो ये सब चीज़ें इन्वेस्टमेंट, टेररिज्म है, इन सब एनर्जी मेंबरशिप है। जर्मनी ने सपोर्ट किया भारत को न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की मेंबरशिप के लिए। चाइना हमेशा डिनाई कर देता है, इंडिया को एनर्जी की मेंबरशिप लेने नहीं दे दिया जा रहा। अगर इंडिया को एनर्जी की मेंबरशिप मिल गई तो बहुत अच्छा एनरिचमेंट हम कर सकते हैं। हम उस पर्टिकुलर न्यूक्लियर, अ, जो मटेरियल है उसको हम यूज़ कर सकते हैं विद्युत बनाने में, बिजली बनाने में और बहुत सारी दूसरी चीज़ों में। जी फोर ग्रुपिंग में इंडिया और जर्मनी मेंबर हैं। देखो जी सेवन आपने सुना होगा, बट जी फोर ग्रुपिंग क्या है? जो परमानेंट मेंबरशिप पाना चाहती हैं वो जी फोर ग्रुपिंग में है। भारत सपोर्ट कर रहा है, जर्मनी सपोर्ट कर रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी पर फोकस कर रहे हैं। Germany can play an active role in India led international solar alliance, right. तो इंडिया और जर्मनी के बीच में जितने भी पॉइंट थे जो इस एडिटोरियल में मेंशन हो सकते थे कि यार जर्मनी भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, उनके मैंने पॉइंट वाइज आपको नोट्स दे दिए हैं। अब बात करते हैं हम ग्राउंड जीरो आर्टिकल की। द यंग एजुकेटेड हेट मॉन्गर्स, इसको आपको नहीं करना है। हेट स्पीच से रिगार्डिंग ये है, बट ग्राउंड जीरो का आर्टिकल आपको पढ़ना नहीं है। देखिए नेक्स्ट है, नक्सल्स का एरिया बढ़ता भी रहता है। In the largest recovery of the explosive in Mizoram in 5 years, Assam rifle ने करीबन करीबन ढाई हज़ार किलो के जो एक्सप्लोजिव हैं वो सीज किए। 4500 metre of detonator near the villages of Jongling Sahia, right. यहाँ पर आसाम राइफल के बारे में है। UNESCO tags out for root bridges, Meghalaya में जो, अ, जड़ों से ब्रिज बनाए जाते हैं ना, उसको यूनेस्को टैग देने की बात की जा रही है। मतलब वो ऐसे होंगे, बहुत सिंपल है, जैसे पेड़ होते हैं ना, पेड़ की तना होता है, तो उस पर क्या करेंगे, ये पेड़ का तना होगा, ये पेड़ का तना होगा और इससे ब्रिज बनाया। सोचो तो एक्सट्रीम क्रिएटिविटी है, यूनेस्को को टैग देने की डिमांड की है। जब डिमांड होगी, अप्रूवल हो गई, तब हम इसको डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ ये जान लो, मेघालय में पेड़ के, आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो बहुत सिंपल है, दो पेड़ होंगे, उसके तने बढ़ते रहते हैं और रोड बन जाती है पूरी, ठीक है। नाउ बात करते हैं, 3.5 लाख के केसेस पर डे बढ़ते रह रहे हैं। The country recorded Point three three lakh new COVID cases on Friday, 24% increase from a week ago. The total number of infection has reached 3.88 crore rupees. Rupees not, but infection इतने बढ़ चुके हैं। बात करते हैं आज का last topic regarding the world level. US Russia seeks to ease Ukraine tension, और यूके और रशिया भी वही चाह रहे हैं कि रशिया डोमिनेंस ना दिखाए यूक्रेन में। ये हमने कर लिया। At least 70 dead in air strike on Yemen prison aid agency, booster shot key to finding Omicron, oil giant exit Myanmar over right violation, call for Nepal minister over hate speech. Hate speech हमेशा फैलती जा रही है। वर्ल्ड लेवल पर रीजनल न्यूज़ हैं जो हमारे काम की नहीं है। और क्या-क्या है जो आप बिजनेस पेज पे जा सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर जीएसटी के बारे में बता देता हूँ। जीएसटी जो कंपनसेशन शुरू हुआ था इनिशियल में 5 साल के लिए था। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कौन से अमेंडमेंट एक्ट के अंदर जीएसटी आया है। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। बाकी आप PR PUBLICATION की मोबाइल APPLICATION डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ Guaranteed 60 BATCH और जो हमारे UPSC पेड प्लान्स हैं आप उनको ले सकते हैं। आपको मैं नंबर बताता हूँ 7505134891। इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, टेलीग्राम करना है और सभी आप अपने नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.